नमस्कार आदाब, आप देख रहे हैं ऑन रिकॉर्ड मीरा भाईंदर। तेरह मई के दिन आज यानी सोमवार के दिन महाराष्ट्र राज्य के लोकसभा चुनाव के चौथे चरण का जो मतदान हुआ है, बावन फीसद बताया जा रहा है, जो कि बहुत ही चिंता का विषय है। इसी विषय को लेकर मीरा भाईंदर शहर के सामाजिक कार्यकर्ता हाशिर पटेल ने अपनी कुछ राय रखी है। साथ ही उन्होंने हमारे इलाके से जो नेता चुनावी मैदान में उतरे हुए, उन नेताओं को भी, उन उम्मीदवारों से भी उन्होंने गुहार लगाई है कि वो मीरा भाईंदर शहर से जुड़ी हुई जो समस्या है, उन समस्याओं का निराकरण करे और चुनकर आने के बाद में वो अपने वादे ज़रूर निभाए। इस पूरे मामले में आज हमसे बातचीत करते हुए सामाजिक कार्यकर्ता Hashir Patel ने बताया कि
अभी फोर्थ फेस में 52 परसेंट आया है वोटिंग का। तो मैं इसके बारे में ये बोलना चाहूँगा कि पाँच साल में हमको एक बार चांस मिलता है कि हम जाकर वोट करें और अपनी मर्ज़ी से एक ऐसा नेता चुने जो हमारे लिए पाँच साल काम करे। क्योंकि इलेक्शंस में तो आप हमेशा देखेंगे कि सारे ही नेता बाहर आते, रोड पर, गलियों में, घर, गार्डन, हर जगह घूमते। पर जो पाँच साल तक हमारे बीच रहे और हमारे लिए सही से काम करे, बहुत सारे मुद्दे हैं, रोड का मुद्दा है, पानी का मुद्दा है और कई सारे मुद्दे हैं, हुक्का पार्लर का मुद्दा है। तो ये सारे बड़े मुद्दों पर जो हमारी मदद करे तो जनता बेहतर जानती है कि उनका एसेस कहाँ तक है और कौन उनके लिए सही तरीके से काम करेगा। तो मेरी सबसे अपील है और स्पेशली मीरा भाईंदर की जनता से अपील है कि आप सब अपने घरों से बाहर निकले 20 तारीख के दिन और आप चाहे जिसे भी जिसे भी वोट करें, जो आपको सही लगे, आप उसे वोट करें, पर आप वोट करें। मैं भी जाऊँगा 20 तारीख को इंशाल्लाह वोट करने के लिए। हमें ये देखकर और बहुत सोच समझकर परख कर अपना नेता चुनना चाहिए। इसमें ना जात जात को देखकर ने, नेता चुने, ना पार्टी देखकर नेता चुने, ना धर्म देखकर ने, नेता चुने, ना किसी भी कोई भी ऐसी गलत चीज को देखकर आप सिलेक्शन नहीं करिए। मेरी यही अपील है कि जो हमारे लिए काम करे, जो हमारे मुद्दों पर काम करे, जो हमारी मदद करे, हमारे लिए सही फैसले ले, उसको हम चुने। मेरा ये कहना है कि जो लोग अफोर्ड नहीं कर सकते, जिनकी घर की परिस्थिति खराब है, वो लोग कहीं से उधार लेकर कहीं दोस्त लोग के साथ हुक्का पार्लर्स में जाकर बैठते हैं दिन भर रात भर, और उनकी माएँ घर वाले बहुत परेशान होते हैं उस चीज़ को लेकर। तो मेरा यूथ को यही संदेश है कि आप ये सब मत करिए, ये दो दिन के मज़े हैं, आप अपने घर वालों पर ध्यान दीजिए, जिन लोगों ने आपको तकलीफ लेकर पाला बड़ा किया, अब उनकी कुछ उम्मीदें हैं आपसे, तो आप उनकी उम्मीदों पर पानी मत फेरिए, आप अपनी लाइफ देखिए, अपनी लाइफ बनाइए। ये नशे में जाकर ज़िंदगी खराब ही होनी है और कुछ नहीं हासिल होगा। हुक्का पार्लर में मोस्टली अंडर 18 लोग आकर बैठते हैं। उसके बाद हर्बल फ्लेवर अलाउ है। हर्बल फ्लेवर के बजाय ये लोग टबैको वाला फ्लेवर यूज़ करते हैं। उसके बाद इसकी टाइमिंग है, ये तीन तीन चार चार बजे तक चलाते हैं, जिसके वजह से आस पड़ोस वाले यूथ, आस पड़ोस वाले सीनियर सिटीजन्स, रहने वाले लोगों को भी काफ़ी ज़्यादा परेशानी है। तो मेरी अपील है आपके चैनल के माध्यम से कि जो भी नेता या जो भी पॉलिटिशियन जिस भी पार्टी के अगर वो दावा करते हैं इस जगह से कि उनको लोगों की, लोगों का दिल जीतना है, तो मेरा उनसे ये अपील है कि वो इस तरफ भी थोड़ा ध्यान दे और हुक्के पार्लर से भी मीरा भाईंदर की जनता को निजात दिलाइए।
क्योंकि शायद उन तक नहीं पहुँच पाती ये बातें, पर मैं भी एक अपने लेवल का छोटा मोटा सोशल वर्कर हूँ, मेरे पास ऐसे कई लोग आते हैं जो इससे कई ज़्यादा परेशान हैं। नशे की बात अब आपने की है तो मैं आपको बताना चाहूँगा कि बड़ी बड़ी एजेंसीज के हिसाब से जो जो भी किसी भी तरीके का ड्रग होता है तो उस ड्रग का पैसा टेररिज्म के लिए जाता है। बड़े बड़े देशद्रोही ऑर्गेनाइजेशन जो होते हैं, कहीं ना कहीं से घूम फिर कर वो पैसा वहीं जाता है। और हमारी यूथ छोटे छोटे लड़के छोटे छोटे लड़के ये माल लाते हैं कहीं से और वो सेल आउट करते हैं और वही लोग खरीदते हैं, पर उनको नहीं पता होता कि ये कहाँ पर जा रहा है। उसके बाद ये करने के बाद, नशा करने के बाद वो यही जैसा आपने कहा बस स्टॉप और दूसरी जगह पर छेड़म छाड़, लफड़े, मारा मारी, तो ये बहुत बड़ी एक, ये ऐसा मुद्दा है जिस पे बहुत ध्यान देना चाहिए और ये मीरा भाईंदर में बिल्कुल बंद होना चाहिए, ये ज़्यादा हो चुका है अब। मीरा भाईंदर में जो रास्ते के काम हो रहे हैं वो तो बिल्कुल सही तरीके से नहीं हो रहे मेरे हिसाब से, क्योंकि जिस वे से काम होना चाहिए, कहाँ भी खोद रहे, कुछ भी हो रहा है, कोई भी रास्ता बंद किया जा रहा है, कोई बैरिकेड्स नहीं है, कोई सिस्टम नहीं है। नगर पालिका बोलती है कि ये मीन्स उनके अंडर नहीं आता ये वर्क, और एम एम आर डी ए के कोई बड़े अधिकारी यहाँ पर मौजूद नहीं है, तो वो जिसके वजह से काफ़ी प्रॉब्लम हो रही है और ट्रैफिक जाम हो रहा है और बहुत तकलीफ हो रही है। तो ये बिल्कुल सही तरीके से तो नहीं हो रहा है काम।
ये थे सामाजिक कार्यकर्ता हाशिर पटेल, जिन्होंने मीरा भाईंदर शहर जो अलग अलग समस्याओं से जूझ रहा है, उस समस्याओं को लेकर उन्होंने नेताओं से बहुत सारी उम्मीद रखी और ख़ास तौर से उन लोकसभा के उम्मीदवारों से जो 25 थाने लोकसभा चुनाव से अपनी किस्मत आजमा रहे हैं और चुनकर आने के बाद में ये नेता ज़रूर हमारे मीरा भाईंदर शहर की इन समस्याओं पर ध्यान देंगे, इन समस्याओं का निराकरण करेंगे, ऐसी आशा भी Hashir Patel ने जताई है। आखिर में जाते जाते मैं आप सबको बताना चाहूँगा कि इस वक्त मीरा रोड के ये इंद्रलोक फेज सिक्स में हम खड़े हैं और यहाँ पर आप जो देख रहे हैं रास्ते का काम यहाँ पर जो चल रहा है, धड़ल्ले से चल रहा है। यहाँ पर रास्ते में जो सीसी रोड बनाने का जो काम किया जा रहा है, ये इसकी क्या क्वालिटी है, इसके मटेरियल की क्या क्वालिटी है, किसी को कोई पता नहीं, कोई सुपरवाइज़र नहीं है। एमएमआरडी के अधिकारी इस पर बिल्कुल भी ध्यान नहीं दे रहे हैं। एक बड़े पैमाने पर यहाँ पर एक सीसी रोड के स्कैंडल को अंजाम दिया जा रहा है मीरा भाईंदर शहर में। हमारे शहर के नेता चुनाव में मगन है, अधिकारी जो मनपा के हैं उनका मानना है कि इसमें उनका कोई रोल नहीं आता है, उनका कोई लेना देना नहीं होता है। एमएमआरडी के जो अधिकारी है, खासतौर से तीतरे जिनके अंडर पूरे मीरा भाईंदर शहर के सीसी रोड का काम चल रहा है, उन पर कई सारे भ्रष्टाचार के आरोप लग रहे हैं, ठेकेदार से उनके साठगांठ के आरोप लग रहे हैं। उन्होंने कभी भी मीरा भाईंदर शहर में आकर कहाँ पर विजिट की, किस रोड के ठेकेदार पर उन्होंने क्या कार्रवाई की, ये अब तक का गुलदस्ते में एक तरह से ठेकेदारों को वो बचाते ही आ रहे हैं और यहाँ पर मनमानी चल रही है। देखना है कि ये मनमानी कब रुकेगी, ये स्कैंडल पर कब कार्रवाई होगी और कब हमारे शहर के नेताओं की आँख खुलेगी। आप देख रहे हैं कैमरे में आरिफ कुरैशी और साबिर शेख के साथ ऑन रिकॉर्ड Mira Bhayandar. धन्यवाद।